लाल्ची कुट्टे की कहानी एक बार एक कुट्टे को हडडी का एक टुकडा मिल गया उसे अपने मूव में डबा कर वह एक कोने में जा बैठा वह थोड़ी देर तक उस हडडी के टुकडे को चूसता रहा बात में थटकर वही सो गया जब उसकी नींद खुली तो उसे जोरों की प्यास लगी मुँँ में हड़ी का टुकड़ा दबाए वहाँ पानी की खोज में चल पड़ा वहाँ एक नदी के किनारे गया पानी पीने के लिए वह जुका तो उसे पानी में अपनी ही छाया दिखाई दी उसे लगा नदी में कोई दूसरा कुता है उस कुत्ते के मुँँ में भी हड़ी का टुकड़ा है कुत्ते के मन में इस हड़ी के टुकड़े को हथिया लेने का विचार आया उसने गुस्से में आकर जैसे ही भौकने के लिए मुँँ खोला तो उसके मुह से हड़ी का टुकड़ा नदी में जागरा लालच में उसने अपने मुह की हड़ी भी गवा दी बच्चो इस कहानी से शिक्षा मिलती है लालच का फल बुरा होता है कहानी कैसी लगी कमेंट करके बताएं कहानी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे और वीडियो को दोस्तों के साथ जरूर से जरूर शेर करे आप हमें फेस्बुक पर भी फॉलो करें